और रेशमा जी दोस्तों कह रही थी कि इसे बैल, मुर्गी, बकरी जो भी है जंगली जानवर, सुअर सब इसे खाने के बाद ये सब मर सकती है। अभी ये बहुत जहरीली है। हम्म, अब काफ़ी अच्छी इसका पेट निकल गया। हाँ, चलिए अब बारी आ गया दोस्तों सिर बनाना। अभी ऊपर हम सिर बनाते हैं, यहाँ पास आँख रहेगा। और ये देखिए अभी हम बना लिए हैं, ये आँख है, ऊपर भी हम बड़ा सा टिकली लगा दिए। काफी पसंद की रेशमा जी, खुश हो गई।
संदीप जी को चित्र बनाने आता था या नहीं पता, इसमें तो काफी सुंदर बना।
अब हम लगा दिए हैं सिर को, काफी अच्छा ये दिख रहा है। बंदर दूर से सबसे पहले आने से क्या करती है, पेड़ की ऊंचाई पर चढ़ के वो देख लेती है कि कोई आदमी खेत में है या नहीं। तो दोस्तों अभी सुनाई दे रहा है, कल हमारे एक पड़ोसी आया था और वो हमें बता रहे थे कि उनके तरफ वो पूरा पहुंच गया और यहाँ से ज़्यादा दूरी नहीं है, बस पाँच छः किलोमीटर दूरी की बात है। और उनके साइड सभी फसल को इसी तरह बर्बाद कर दिया है। तो आज हम आए सुबह सुबह दोस्तों, हम रेशमा जी के साथ उठ के वही हम सोच रहे थे, भगवान से दुआ और याचना कर रहे हैं कि चलिए आए फसल को खाए, वो कोई बड़ी बात नहीं है दोस्तों, लेकिन किसी परिवार का सदस्य को क्षति पहुंचा देती है या दुनिया से हमेशा उन लोग कभी छोड़ के चले जाते हैं, तो इससे और ज़्यादा और क्या नुकसान है। अब कर ही क्या सकते हैं दोस्तों, उतना बड़ा वो जो प्राणी है आएगी तो फिर भी। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का sr ekka vlogs में। और अभी ये सुबह का समय है, सुबह का दोस्तों हम भोजन कर लिए हैं। और ये देखिए दोस्तों, हम उसी दिन से हम कह रहे थे कि हल चलाएंगे चलाएंगे, और आज काफी अच्छा घर के किनारे से पूरा अच्छा से हल जुताई कर दिए। और जस्ट दोस्तों यहाँ पास पानी भी है, तो यहाँ डेली का जो भी है दोस्तों धनिया वनिया मिर्चा उर्चा आज बाजार है हमारे यहाँ का, हम जाएंगे और बीज ला के यहाँ पास अच्छा से हम डाल देंगे। हल जुताई करने से पहले यहाँ पास एक फूट का पौधा था, उसे हम यहाँ से हम दूसरे जगह ले जाके हम लगा दिए हैं। चलिए दोस्तों हम दिखाते हैं अभी कैसा है। और ये देखिए दोस्तों, सुबह सुबह इसमें रेशमा जी पानी डाल दी है।
हाँ नमस्ते दोस्तों आप सभी को और प्यारा प्यारा गुड मॉर्निंग।
डाल दी ना जी?
हाँ ये पानी डाल दी, लेकिन ये मुरझा गया है जी।
जितना भी इसमें हरा हरा पत्ता था वो सभी पत्ता मुरझा के पूरा सुकड़ गया है, देखिए सूख गया है। और हम अभी क्या उम्मीद इसमें रखेंगे दोस्तों, ये जगेगा या मरेगा, लेकिन इसका तना ये ताज़ा ही है और फूल भी देखिए ताज़ा है, इसका पत्ता ही बस इस तरह से मुरझा के सूख गया है।
हाँ। वो होएगा ही जी, दूसरा जगह ट्रांसपोर्ट कर दिए ना इसीलिए।
हाँ हाँ हाँ। और इसका फल कहाँ है जी, वो कैसा है, फल को एक बार देख लेते हैं।
फल तो सब
ये देखिए फल भी अच्छा ताज़ा ही है, बस वो पत्ता ही मुरझाए।
हाँ।
और इस साइड भी हम लगाए थे, इसे हम वहां से उखाड़ के हम नहीं लगाए हैं, पहले से हम यहाँ बीज को डाल दिए थे। तो ये काफी अच्छा देखिए ताज़ा है और हरियाली भी है। और इस साइड भी है, ये भी काफी ज्यादा एकदम फूल लगा है और इसमें भी दोस्तों फल लग रहा है, देखिए मस्त सुंदर है।
बहुत बड़ा, इसमें पानी का आवश्यकता है, इसमें हम पानी भी डाल देंगे। और उस साइड कटहल का पौधा था, उसमें भी पानी डाल दे रही है रेशमा जी। और ये देखिए दोस्तों, सुबह सुबह माही बिटिया ये बिल्ली बच्चा का सेवा जतन कर रही है और ये दूध पिला रही है। और बिल्ली का बच्चा देखिए दोस्तों, काफी अच्छा दूध पी लिया है और पेट भी मस्त भर गया है। <laughs> नमस्ते नमस्ते माही बिटिया। हाँ माही बिटिया का ओर से भी दोस्तों नमस्ते। और आप लोगों का दोस्तों कमेंट आया है काफी, हम क्या ही कहें कि ये जो बिल्ली बच्चा है, इस बच्चा को जहाँ था पहले वही पास छोड़ के वापस आ जाओ बोल के। दोस्तों हम इसे हम नहीं लाए रहते, ये इस हालात में हम इसे हम पाए। इसकी मम्मी है वो नहीं है और ये काफी दो दिन से ज्यादा रो रही थी बिल्ली का बच्चा, तो हम इसे लेके आ गए। और उसकी मम्मी रहती तो हम इसे लेके नहीं आते। और माही बिटिया तो जब से लाए हैं तब से उसी का काफी ज्यादा वो सेवा में जुड़ गई है। सुबह शाम दोपहर हर एनी टाइम हम जब से ये दूध ला दिए हैं पाउडर वाला लाती है। हाँ रहने दीजिए, पिएगी भूख लगेगा तो छोड़ दीजिए। पानी दे दीजिए।
हाँ पानी दे दी।
हाँ हाँ
हाँ, अब थोड़ा सा पिलाएँगे ना,
पी ली है, वो पेट भर गया।
ये पूरा पेट भर गया है थोड़ा सा। हाँ हाँ थोड़ा सा दे दे, थोड़ा सा, थोड़ा सा, थोड़ा सा डालना।
और इसी प्रकार दोस्तों उसकी मम्मी दूध को घोल देती है तो माही बिटिया पिला देती है।
हाँ बस, हाँ हाँ उसको रख दो बेटा।
हाँ पी लिया है, दोपहर में फिर से पिएगी।
हाँ और आप लोगों का बहुत अच्छा कमेंट भी आया है कि माही बिटिया को इसको बार बार छूने मत दीजिए, फिर उसी हाथ से खाना खाएगी तो बीमार हो जाएगी बोल के। सही बात है। इसे हम दूध पिलाने के बाद वो जांगी हम नया लाए हैं, उसमें हम इसको बंद कर देते हैं। और माही बिटिया को भी मना करने से छोड़ देती है। और अभी हम इसका हाथ धुला देंगे अच्छे से साबुन से।
वो सुबह टाइम और दोपहर और शाम के समय, ये तीन टाइम बस दूध पिलाते वक्त पकड़ती है, फिर वो बाद में नहीं खेलती है बिल्ली के बच्चा को।
हाँ हम बोलते कि मर जाएंगे, इसीलिए अपने खाना खाएगी तो इसको भी खिलाना चाहिए। दोस्त है ना माही का।
काफी ज्यादा खुश है जब से बिल्ली बच्चा घर में आया माही बिटिया इतना ज्यादा खुश।
हम्म, पता नहीं गांव में कैसे क्या हो गया इसका मम्मी ना।
नहीं, गांव में अक्सर दोस्तों ये क्या है, जब बिल्ली का बच्चा होता है तो उसकी मम्मी ना तो सभी बच्चों को दूध पिलाती है, तो उस समय ज्यादा भूखी रहती है, तो वो स्वयं के लिए खाना जुटाने के लिए दूसरे के घर में जाती है वो बिल्ली का उसकी मम्मी।
हाँ भूखी है।
तो उस समय क्या है, वो घर वाले वो कुछ दे देते हैं या मार देते हैं, तो उसी प्रकार कुछ ऐसा आ, हुआ होगा घटना, इसलिए इसकी मम्मी दो दिन तक नहीं आ रही थी।
हम्म।
और वो पड़ोसी हमें बताएं कि बच्चा काफी रो रही है और भूखी है बोल के, तो हमें दोस्तों इस पे तरस आया और लेके आए हैं। आप लोगों का दोस्तों ऐसा ही है, तो हम इसे वापस ले जाके छोड़ देंगे, लेकिन ये मर जाएगी।
कौन देगा जी इसके लिए? दो लोग तो दो दिन से कुछ नहीं दिए। बच्चा है ना अभी खाना भी नहीं खा रहा है तो।
हाँ हाँ हाँ। कमेंट में जरूर आप लोग बताइएगा कि ये बिल्ली के बच्चा को हम वास्तविक में जाके वही जहाँ था वहाँ छोड़ दें या हम इसे पालें। इसे छोड़ेंगे तो फिर भी माही बिटिया के लिए ऐसे तो कोई इफेक्ट वो नहीं रोएगी, वो छोड़ देगी, वो बहुत उस पर दया करती है।
हम्म।
सुबह दोपहर शाम इसी का वो सेवा कर रही है। तो चलिए दोस्तों हम अभी चलते हैं।
चलिए।
और हम दोस्तों पाँच दिन पहले हम जंगल गए थे और उधर से हम करील तोड़ के लाए थे और उसे छोटे छोटे बारीक काट देने के बाद हम एक डब्बा में भर के रख दिए थे और काफी अच्छा दोस्तों वो सुखसी सुखाने के लिए बन के तैयार हो गया है और अभी हम उसे सुखा देंगे। दोस्तों ये करील का जब भी सुखसी बनाते हैं तो तत्काल जंगल से लाने के बाद उसे सुखाने से ये बनता है या नहीं बनता है लेकिन पता नहीं। हमारे साइड दोस्तों जब भी करील का सुखसी बनाते हैं तो उसी प्रकार से उसी प्रक्रिया से बनाते हैं।
बिल्ली को रखी।
तो चलिए अभी हम दिखाते हैं दोस्तों कैसे बना है। माही बिटिया दोस्तों बिल्ली का बच्चा को लेकर रख दी दूध पीने के बाद, अच्छा से ढक दी ना कपड़ा से। हाँ रखे।
चलो हाँ चलो।
चलिए माही बिटिया यहाँ पास देखिए बिल्ली का बच्चा को काफी अच्छा ये ढक के रख दी है और नीचे में इस तरह से अपना कपड़ा को बिछा दी है, उसमें है। चलिए
बहुत होशियार है ना भाई। चलो।
माँ बेटिया लोग दोनों माँ बेटे भी हाथ धो रहे हैं क्योंकि दोस्तों बिल्ली बच्चा को पकड़े थे और अभी इसे सुखाना है। ये देखिए रेशमा जी सुबह ही से अच्छा हाथ से ऐसे मस्त दबा दबा कि इसका पानी है वो सबको निकाल दी है निचोड़ के और इसे थोड़ा सा धूप में रख दी है। इसका जो पानी था ऊपर ऊपर का वो अभी अच्छा से सूख गया है। अभी हम चलते हैं चटाई में अच्छा से छत के ऊपर हम सुखा देंगे। और अभी दोस्तों हम आ गए हैं भिंडी बाड़ी के बीच में, वही हम करील का जो सुखसी बना रहे हैं उसको सुखाने के लिए। हम एक पल के लिए सोचे थे घर के ऊपर सुखा देंगे, लेकिन माही बिटिया हम जब सुखाने के लिए ऊपर चढ़ते हैं तो वो भी स्वयं चढ़ने के लिए वो रोती, इसलिए हम बोले नीचे ही सुखा देते हैं। वही पास बिछाई अच्छा है, नहीं तो इधर देखिए साफ जगह इधर सुखाइए। और इस साइड देखिए दोस्तों किस तरह से पूरा भिंडी फला हुआ है। आज तोड़ेंगे क्या जी मार्केट ले जाने के लिए?
हाँ आज अच्छा अच्छा वाला को तोड़ेंगे और बूढ़ा वाला को कढ़ी बनाएँगे और आधा को बैल के देंगे।
अच्छा अच्छा। और इस साइड ना मुर्गी भी आता है दोपहर के समय में, तो उससे हम पहले ही इसे उठा लेंगे, नहीं तो मुर्गी सब इधर उधर पैर से लात मार देगी।
पकड़। और बता दीजिए जी इससे मुर्गी भी मर सकता है बैल भी इसको खाएगा तो मर सकता है।
जी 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 जरूर दोस्तों अभी हम बताते हैं। ये देखिए ये पहले का है जो हम सुपली में देखिए ये रखे थे, ये दो दिन हो रहा है तो इस प्रकार से इसका कलर हो चुका है अभी। और ये सूखने का भी प्रक्रिया में शुरू है। ये लगेगा दो दिन और दो दिन में और अच्छा सूख जाएगा। और इसे हम रख सकते हैं बारह माह में, कभी भी सब्जी का कमी हो उस दिन हम निकाल के इसे चटनी के रूप में भी खा सकते हैं और सब्जी के रूप में भी खा सकते हैं। काफ़ी अच्छा है दोस्तों ये। ये जो भी माही बिटिया पकड़ी है ये ताज़ा है, अभी जस्ट सुबह ही रेशमा जी से निचोड़ के निकाली है। और माही बिटिया सुखाने के लिए देखिए पहले के <laughs> पैर मत रखिए माए, निकलिए बाहर निकलिए फटाफट अभी हम इसे सुखा दे रहे हैं।
ओ दे भाई। बाहर निकले, इधर इधर।
और रेशमा जी दोस्तों कह रही थी कि इसे बैल, मुर्गी, बकरी जो भी है जंगली जानवर, सुअर सब इसे खाने के बाद ये सब मर सकती है। अभी ये बहुत जहरीली है और इसे हम इसलिए हम घर से थोड़ा दूर ला के हम इसे सुखा रहे हैं।
जी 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 इसमें नहीं चढ़ो बेटे, यहाँ हाँ बेटे।
और इसका हम रखवाली करेंगे, एकदम इसे नहीं छोड़ देंगे।
जी जी।
आदमी पता नहीं क्यों नहीं मरते हैं, बाकी सब चीज आदमी भी मर जाएंगे खाएंगे तो इसे।
<laughs> अभी खाएंगे तो मर जाएंगे जी, अभी जहर है इस पे।
हाँ। ये जहर हो चुका है क्योंकि इसे तीन चार पाँच दिन हम डब्बा में भर के पूरा बंद कर दिए थे, झिल्ली बांध के, तो ये पूरा जहरीला टाइप का हुआ है, पूरा खट्टा हुआ है।
जी जी। खट्टा हो गया,
हम्म। करील का भी हम सुखा दिए हैं और सुखाते देखिए माहे बिटिया सो गई, उसकी मम्मी अच्छा से सुला दे रही है। और ये जो दोस्तों बंदर काफ़ी ज़्यादा परेशान हमें करके रख दिया है, काफ़ी ज़्यादा उतर रहा है और धान को हमेशा की तरह जैसे बर्बाद पूरा कर दे रहा है। तो आप लोगों का दोस्तों काफ़ी सुंदर और प्यारा सा कमेंट आया है कि खेत के बीच में ये एक पुतला बनाई है और पुतला को रख दीजिएगा, जो भी खेत में उतरेगा जंगली जानवर बंदर वंदर सब उसे देखेगी तो उस समय वो डरेगी और खेत के अंदर में नहीं आएगी। तो ये दोस्तों हम कभी भी ऐसे आजमा के खुद करके तो नहीं देखे हैं कि सच में वो डरेगी या नहीं डरेगी, लेकिन दोस्तों अब क्या है, अभी दूसरा कोई उपाय ही नहीं है और समाधान भी नहीं है, तो अभी हम उसी को आजमा के देखते हैं, करके देखते हैं बना के। और खेत के जस्ट दोस्तों किस साइड से बंदर घुसती है जंगली जानवर, उसी साइड हम उस पुतला को बना के हम खड़े करके रख देंगे। तो उसके लिए दोस्तों हम फटा वाला या अच्छा वाला जो भी है हमारे पास कपड़ा, उस कपड़ा को लेके आ गए हैं। और हमें लगेगा दो खूंटा, यानी कि हम बम्बू को यूज करेंगे। और सिर बनाने के लिए हमारे पास एक तावा बोलते हैं, हंडी, जिसमें हम पहले दोस्तों सब्जी बनाया करते थे, वो थोड़ा सा फूट गया है, तो उसको दोस्तों हम सिर बनाएंगे। तो चलिए अभी हम जुड़ जाते हैं काम में। और माही बिटिया तो अभी अच्छा आराम से सो रही है, मस्त ये महुआ का पेड़ है, मस्त ठंडी ठंडी पवन चल रहा है यहाँ। इसी को हम तवा कह रहे थे, ये देखिए यहाँ से ये थोड़ा सा फूट गया है। तो ये पहले बहुत ज़्यादा ये गंदा था, अभी अच्छा से हम इसे साफ करके धूप में रख दिए हैं और काफ़ी अच्छा ये सूख भी गया है। तो इसी में हम आँख, नाक, कान सभी चित्र हम इसमें हम बनाएंगे। और इस साइड देखिए बम्बू हम लेके आ गए हैं और ये है टंगिया, और टंगिया के सहायता से हम इसको फटाफट नाप के अच्छा से काट लेते हैं।
अभी संदीप जी मस्त ये बम्बू को काट रहे हैं टंगिया की मदद से। ओहो इतना लंबा।
और अभी दोस्तों हम बांस को अच्छा से काट लिए हैं। अभी इसे हम बांध लेते हैं रस्सी से, उसके बाद में इसे पोशाक पहना देंगे। और ये देखिए हम रस्सी लेके आ गए हैं। और अभी हम अच्छा से बांध दिए हैं मजबूत रस्सी से। अभी बारी है कपड़ा पहनाना, तो पहनाइए जी।
हाँ।
और अभी ये पहना के भी हो गया है। थोड़ा सा इसका हम पेट को निकालेंगे, पेटूराम बनाएंगे इसे। इसमें कुछ डाल देते हैं पुआल या खराब उराब कपड़ा को, तो इस प्रकार से इधर पेट निकल जाएगा। तो बंदर को लगेगा कुछ भी जंगली जानवर आएगा तो ये बहुत मोटू वाला आदमी है बोल के डरेगा।
जी।
और इधर हम इस तरह से देखिए पहले से नोकीला बना दिए हैं इस प्रकार से।
अच्छा हाँ।
हम्म, अब काफी अच्छी इसका पेट निकल गया। हाँ, चलिए अब बारी आ गया दोस्तों सिर बनाना। अभी ऊपर हम सिर बनाते हैं। और हम पहले से ये थोड़ा सा चूना घोल लिए थे और इसी चूना को हम यूज में लेंगे। और इस साइड ये तवा को भी लेके आ गए हैं। और हमें दोस्तों उतना अच्छा नाक कान या आदमी का चित्र बनाने नहीं आता है, तो आ, आप चित्र के ऊपर मत जाइए, बस हम बंदर को जानवर को डराने के लिए हम बना रहे हैं। यहाँ पास आँख रहेगा। और ये देखिए अभी हम बना लिए हैं, ये आँख है, ऊपर भी हम बड़ा सा टिकली लगा दिए। ये दिखने के लिए तो दोस्तों आदमी के शकल की तरह नहीं दिख रहा है। अब ये मूछ भी हम बड़ा बड़ा बना दिए हैं इस तरह से, लंबा लंबा। और ये चित्र को देखने के बाद रेशमा जी काफी पसंद की। Thank you ji, thank you. <laughs>
मुझे तो काफी
काफी पसंद की रेशमा जी, खुश हो गई।
संदीप जी को चित्र बनाने आता था या नहीं पता, इसमें तो काफी सुंदर बना।
तो इससे देखिए ना जितना सुंदर बनाया हूँ। अब पसंद की बात ये नहीं है दोस्तों, बस ये डराने की बात है। और जानवर डर जाए इतना ही है इसका काम।
और काफी सुंदर बनाए और इसे राउंडिंग कर दीजिए, फिर चलिए जल्दी से ढक देंगे, माही बिटिया उठ जाएगी नहीं तो डर जाएगी।
जी हाँ, माही बिटिया डर जाएगी ना। अरे माही बेटे उठने के बाद देखिए ना। और ये रेशमा जी दोस्तों नाक को जोड़ दिए, देखे बड़ा सा नाक बना दी, ऐसा रहने दीजिए ना जी। और इधर हम दोस्तों बना लिए हैं वो इसका बॉडी, अब जोड़ देते हैं। चलिए
अभी बारी है दोस्तों खेत में लगाने का, और हम लेके आ रहे हैं सभी कुछ को तैयार करके।
ये साल यही पास खलियाल रखे थे और यहाँ पास इस साल काफी बड़ा बड़ा ये देखिए चिरोटा पूरा हुआ है।
हाँ। हाँ।
तो ये चेरोटा के भी दोस्तों काटना है और यहाँ पास हमें खलियाल बना के सभी धान को इकट्ठा करके रखना है।
जी जी। जी।
पास का सभी धान को ये सब काट खा दिया है पूरा बंदर।
हाँ। जी जी। बर्बाद कर दिया दोस्तों सभी धान को।
ये देखिए पूरे सभी ये सब जानवर का है।
हाँ।
रात में सुअर भी आ रहा है यहाँ पास।
हाँ।
और सुअर को दोस्तों हम कैसे पहचानते हैं, उसका पैर का जो है वो निशान जमीन में उल्टा हुआ रहता है, तो उससे पहचान हो जाती है कि ये कौन सा जानवर यहाँ पास आई थी रात में। तो वो बंदर का अलग ही दिखाई देता है, वो धान खड़ा रहता है, बस ऊपर का हिस्सा को धान को ही खा लेती है बंदर।
जी। जी।
तो ये हमें काटने में काफ़ी ज़्यादा मेहनत भी है और टाइम भी लगेगा। इस प्रकार से पूरा इधर उधर धान ही सो गया है। पहले भी इस बात का हम साझा किए थे कि ये काटने में बहुत देर लगेगा हमें।
पूरा सो गया। हाँ।
तो हम अभी चलते हैं उस साइड, और उस साइड से ही ज़्यादा आती है जो भी हो गया वो, तो हम उसी साइड इस हम पुतला को लगाएंगे। तो आइए जी बीच से हम चलते हैं।
जी चलिए।
अभी दोस्तों हम खेत के बीच में पहुंच गए हैं और ये जो हमारा पुतला है हम ऐसे जगह में गाड़ रहे हैं। इस साइड से भी डरना चाहिए दोस्तों जब भी जंगली जानवर आए, दिन हो या रात हो। और इस साइड से भी दोस्तों जो हम खड़े हैं हमारे पीछे साइड से, इस साइड से भी दोस्तों दिखना चाहिए।
जी हाँ। जी।
तो हम ऐसे सेंटर जगह में हम इसे गाड़ रहे हैं। और सामने साइड से तो दोस्तों हम है ही, उधर से तो हम डराएंगे, बस इस साइड दोनों साइड से दिखना चाहिए।
जी जी।
तो अभी हम इसे अच्छा से ये टंगिया से हम गाड़ देते हैं।
जी जी। अच्छे से गाड़ी है।
उसका पेट तो गिर गया था। <laughs>
<laughs> और इसका पेट बांधे थे दोस्तों, भी गिर गया। अच्छे से पहले इसको गाड़ लीजिए, फिर डालेंगे जी पेट को।
और अभी हम इसे ऊपर में लगा देते हैं। इस साइड का दोस्तों मैं अपने हाथ से बनाया, और इस साइड का देखिए हम नहीं दिखाए थे, ये रेशमा जी का बनाया हुआ है।
<laughs>
काफी खूबसूरत बनाई है, आंख भी मस्त प्यारा प्यारा है। अरे देखिए नाक, चलिए जो भी बनाई ठीक है, बस बंदर डरना चाहिए। हम अभी लगाते हैं। ये देखिए रेशमा जी की तरफ आगे कर दिए। अब हम लगा दिए हैं सिर को, काफी अच्छा ये दिख रहा है। बंदर दूर से सबसे पहले आने से क्या करती है, पेड़ की ऊंचाई पर चढ़ के वो देख लेती है कि कोई आदमी खेत में है या नहीं। जैसे ही पेड़ के ऊपर में दोस्तों बंदर चढ़ के देखेगी खेत तरफ, तो सबसे पहले यही मूरत दिखेगा, ये जो पुतला, फिर वो समझेगी खेत में आदमी है। चलिए पीछे रिवर्स लीजिए बोलेगी अपने साथी लोगों को, फिर नहीं आएगी। हम ये सोचते हैं, अभी देखना है दोस्तों इसमें बंदर आएगी और भी जो भी सुअर हो गया और हिरन उरन सब रात में आती है दिन में, वो वास्तविक में इसे डरेगी या नहीं डरेगी हम जरूर बताएंगे। अभी तो हम इसे रख दिए हैं खेत के बीच में ना जी। हाँ और माही बिटिया देख ही नहीं पाई, हम बनाए लाए और गाड़ भी दिए।
जी जी हाँ।
<laughs>
हाँ वो देखेगी तो डर ही जाएगी।
चलिए हम माही बिटिया से हम दिखाएंगे तो क्या रिएक्शन रहेगा माही बिटिया का।
जी जी हाँ।
हाँ चलिए रहने देते हैं, आंधी तूफान आएगी तो ये नहीं गिरना चाहिए, अच्छा से हम टंगिया से तो गाड़ दिए हैं।
जी जी।
हाँ। यहाँ पास काफी अच्छा सूखा वाला ये देखिए पेड़ है और नीचे में बहुत सारा ये लकड़ी गिरा है। तो रेशमा जी खाना पकाने के लिए पकड़ ले रही, मस्त जलेगा ये लकड़ी सब।
जी।
जल्दी आइए, माही बेटा को सुला दिए हम दोस्तों, उठी गई तो रोई गई। ये हमें एक दिन के लिए ये लकड़ी हो जाएगा खाना सब्जी पकाने के लिए। लकड़ी भी हमारे यहाँ का ख़त्म हो गया है, जो हम बारिश के समय में थोड़ा सा इकट्ठा किए थे, तो बारिश का सीजन को तो अच्छे से निकल गया ना जी।
जी
लेकिन अभी दोस्तों हमें फिर से ऐसे ही सूखा वाला लकड़ी ढूंढना पड़ेगा तो अच्छा रहता है खाना सब्जी पकाने के लिए।
जी।
अभी ये दोपहर का समय है और जंगल के अंदर में देखिए काफ़ी अच्छा छाया है।
जी।
और हम घर जाएंगे, घर के अंदर तो दोस्तों अभी ये दोपहर का समय है और धूप भी ज़्यादा है, इसलिए गर्मी लग रहा है, इसलिए हम माही बिटिया को पेड़ के नीचे सुला दिए। ठंडा लग रहा है, है ना जी इधर?
हाँ जंगल के अंदर में ठंडा लगता है जी, कितना सारा पेड़ पौधा है ना।
हाँ हाँ।
अभी हम पहुंच गए हैं दोस्तों, ये देखिए यहाँ पर हम लकड़ी को इकट्ठा कर रहे हैं फिर से।
और इस साइड माही बिटिया उठ के यहाँ बैठ गई थी और हम सोच रहे थे कि माही रो रही है बोल के, ये नहीं रो रही थी, शांत बैठी हुई थी।
हाँ अभी अभी उठी थी।
माही नहीं जान रही हम क्या बनाए और कहाँ ले जाके कहाँ गाड़ दिए।
हम्म।
जाइए जी पानी लाइए।
हाँ ठीक।
फसल को बचा पाना इस साल और ज़्यादा मुश्किल हो गया और इसी सीजन में और इसी समय में हर साल हमारे साइड दोस्तों वही जो वो गणेश देवता है वो पहुंच जाती है और जो भी उसके सामने फसल देखा वो सभी फसल को बर्बाद कर देती है। पिछले साल भी इसी प्रकार दोस्तों बहुत बड़ा दुर्घटना, एक हादसा हुआ, वही गणेश भगवान के द्वारा। हम उसका नाम लेना नहीं चाहते हैं और आप सभी को पता ही है दोस्तों उसका जो प्रकोप रहता है वो गांव गली हर जगह दोस्तों जहां पहुंच जाती है हर लोग डर जाते हैं और जहां से वो गुजरते हैं वहां से वो पूरा दोस्तों हंस तहस नहस करते हुए चलती है। तो दोस्तों अभी सुनाई दे रहा है कल हमारे एक पड़ोसी आया था और वो हमें बता रहे थे कि उनके तरफ वो पूरा पहुंच गया और यहाँ से ज़्यादा दूरी नहीं है, बस पाँच छः किलोमीटर दूरी की बात है और उनके साइड सभी फसल को इसी तरह बर्बाद कर दिया है। तो आज हम आए सुबह सुबह दोस्तों, हम रेशमा जी के साथ उठ के वही हम सोच रहे थे, भगवान से दुआ और याचना कर रहे हैं कि चलिए आए फसल को खाए, वो कोई बड़ी बात नहीं है दोस्तों, लेकिन किसी परिवार का सदस्य को क्षति पहुंचा देती है या दुनिया से हमेशा उन लोग कभी छोड़ के चले जाते हैं तो इससे और ज़्यादा और क्या नुकसान है।
अब कर ही क्या सकते हैं दोस्तों, उतना बड़ा वो जो प्राणी है, आएगी तो फिर खाएगी, बस हम अपने आंखों से देखेंगे और कर कुछ नहीं सकते हैं। तो ये है दोस्तों, वो तो पुतला हम लगा दिए हैं लगाने के लिए, और पुतला से उतना बड़ा वो जो हाँ गणेश देवता है वो कहाँ डरेगी, नहीं डरेगी। वो तो जिंदा मनुष्य को कुचल के सामने बढ़ जाती है, तो बड़ा बड़ा घर को तोड़ देती है। उसके सामने में वो पुतला कुछ भी नहीं है, वो तो बस वो एक सूखा पेड़ समझेगी। तो चलिए दोस्तों, अभी हम चलते हैं माही बिटिया लोगों की तरफ। और मैं पानी पी के फिर इधर आ गया था बंदर को देखने के लिए कि वो पुतला को देख के डर रही है या नहीं, लेकिन अभी तक दोस्तों वहाँ नहीं पहुंची है बंदर। तो चलिए ठीक है दोस्तों, आज की इस ब्लॉग को हम यहीं तक रखते हैं, और वीडियो थोड़ा बहुत भी पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और चैनल में पहले बार आए होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा दोस्तों, हम बहुत जल्द फिर मिलेंगे एक नई ब्लॉग के साथ, और तब तक के लिए माही बिटिया बोल दीजिए।
Bye bye.